नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR EXPRESS और मैं हूँ आपके साथ शुभेंदु सिंह। रुक कर लेते हैं खबरों का। गुजरात चुनाव में सांसदों और विधायकों पर चल रहे आपराधिक मामलों के निपटारे को लेकर केंद्र सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। केंद्र सरकार ने इन मामलों को निपटाने के लिए एक साल तक 12 स्पेशल कोर्ट चलाने पर सहमति जताई। इन स्पेशल कोर्ट में करीब पंद्रह आपराधिक केसों पर सुनवाई होगी। ये केस 2014 तक सभी नेताओं के द्वारा दायर हलफनामे के आधार पर हैं। गुजरात विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के प्रचार का आज आखिरी दिन रहा है। एक तरफ जहाँ पीएम मोदी ने आखिरी दिन सी प्लेन में बैठकर अंबाजी के दर्शन किए, तो वहीं राहुल गांधी ने भी अहमदाबाद के जगन्नाथ मंदिर में पूजा अर्चना की। इस दौरान राहुल गांधी ने गुजरात को लेकर पीएम मोदी से चौदहवां सवाल किया। गुजरात में बीजेपी विरोध के तीन चेहरों में से दो अल्पेश ठाकुर और जिग्नेश मेवाणी ने वडगांव में संयुक्त रैली की। साझा रैली में दोनों ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। गुजरात चुनाव के दूसरे दौर के लिए प्रचार का आखिरी दिन होने की वजह से दोनों के शब्दों में काफी आक्रामकता दिखाई दी है और इस दौरान अल्पेश ने सीधे पीएम नरेंद्र मोदी पर वार किया। अस्सी वर्षीय समाजसेवी अन्ना हजारे अपने आंदोलन के लिए समर्थन जुटाने को मंगलवार को आगरा में थे। उन्होंने अरविंद केजरीवाल को लेकर एक बयान दिया और कहा, मैं दूसरा अरविंद केजरीवाल नहीं बनने दूँगा। मेरा अरविंद केजरीवाल से अब कोई संबंध नहीं है। मेरे अगले आंदोलन में शामिल होने वालों से इस बात का शपथ पत्र लिया जाएगा कि वो ना तो किसी पार्टी में शामिल होंगे और ना ही कोई पार्टी बनाएँगे। दिल्ली के पर्यावरण भवन में प्रदूषण नियंत्रण को लेकर अहम बैठक हुई। इस बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हर्षवर्धन ने की। वहीं बैठक में Haryana के पर्यावरण मंत्री विपुल गोयल ने भी शिरकत की। बैठक के बारे में जानकारी देते हुए विपुल गोयल ने कहा कि इस बैठक में पर्यावरण मुद्दों को लेकर चर्चा हुई। बैठक में इस बात को लेकर भी चर्चा की गई कि एनसीआर में पर्यावरण कम करने के लिए क्या व्यवस्था की जा सकती है। बैठक में राज्य की तरफ से अपने सुझाव रखे गए। पिछले दिनों दिल्ली एनसीआर में स्मॉग की वजह से जो स्थिति बनी, वैसी स्थिति दोबारा ना हो, इसके लिए बैठक में सुझाव रखे गए। एनएचएम कर्मचारियों की हड़ताल पर अब स्वास्थ्य विभाग भी सख्त हो गया है। पिछले आठ दिनों से हड़ताल पर बैठे एनएचएम कर्मचारियों पर स्वास्थ्य मंत्री ने कार्रवाई करनी शुरू कर दी है। इसी कड़ी में हड़ताल पर एनएचएम के 3,728 कर्मचारियों को नौकरी से हटा दिया गया। इसकी जानकारी खुद स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने दी। अनिल विज ने कहा कि इन कर्मचारियों को नियमित नहीं किया जा सकता और इनकी बाकी दो मांगों को भी मान लिया गया है। आज इनेलो के शिष्टमंडल ने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात की है और इनेलो नेता अभय चौटाला ने शिष्टमंडल की अगुवाई की। मुलाकात के बाद अभय चौटाला ने बताया कि नितिन गडकरी ने आश्वासन दिया है कि ट्रैक्टर को कमर्शियल वाहनों की कैटेगरी से बाहर किया जाएगा।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल सोनीपत पहुँचे। सीएम ने मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल में चल रहे छियासठवीं all India police hockey tournament के समापन समारोह में वो शिरकत करने पहुँचे थे। यहाँ मीडिया से बातचीत करते हुए सीएम ने कहा कि उकलाना पुलिस को दोषियों को कुछ साक्ष्य मिले हैं, जिनके आधार पर जाँच की जा रही है और दोषियों की जल्द गिरफ्तारी की जाएगी। और साथ ही साथ उन्होंने विपक्षी आरोपों पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी। सीएम ने कहा कि महिलाओं के साथ हुए अपराध के आंकड़ों में इजाफा नहीं हुआ है, कुछ घटनाएँ हुई हैं जिनका उन्हें दुख है। उकलाना रेप को लेकर सियासी सरगर्मियाँ भी तेज हैं। मामले को लेकर सीएम मनोहर लाल ने कहा है कि प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ आंकड़ों में बढ़ोतरी नहीं हुई। वहीं पूर्व सीएम हुड्डा ने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि आज प्रदेश में कोई भी सुरक्षित नहीं है। सरकार सिर्फ सैर सपाटा कर रही है, लेकिन उसे जनता की कोई फिक्र नहीं। उकलाना में मासूम से दरिंदगी मामले पर राज्यसभा सांसद कुमारी शैलजा ने सरकार पर निशाना साधा। साथ ही कहा कि किसी भी केस में कार्रवाई न होना पुलिस प्रशासन का हॉलमार्क बन चुका है। शैलजा ने आरोप लगाते हुए कहा कि कुछ समय पहले हिसार के डीसी को इलाके में हो रहे गलत कामों की जानकारी दी गई थी, जिसके बाद भी कोई कदम नहीं उठाया गया। उकलाना में मासूम से दरिंदगी और प्रदेश की कानून व्यवस्था का मुद्दा संसद में उठाने की बात भी की। वहीं उकलाना रेप केस की जाँच के लिए एससी एसटी आयोग की टीम उकलाना पहुँची, जिसके बाद आयोग की टीम से मिलने एनजीओ के साथ साथ कांग्रेस पूर्व विधायक नरेश सेलवाल भी पहुँचे। उन्होंने आयोग के सामने पूरे मामले को लेकर बात रखी और कहा कि सरकार पूरी तरह से पूरे मामले में असंवेदनशील रही है और साथ ही उन्होंने कहा कि इस्तीफा मुख्यमंत्री को दे देना चाहिए। चंडीगढ़ की पंजाब यूनिवर्सिटी पर Haryana ने भी अपना हक जताया है। दरअसल पंचकुला से विधायक ज्ञानचंद गुप्ता ने यूनिवर्सिटी को लेकर गृह मंत्री राजनाथ सिंह से मुलाकात की। साथ ही उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू से गुहार लगाई, जिसमें कहा गया कि पंजाब यूनिवर्सिटी पर शुरुआत में पंजाब, Haryana और केंद्र का हिस्सा था, लेकिन बाद में बंसीलाल सरकार के दौरान Haryana की हिस्सेदारी सरेंडर कर दी गई, लेकिन अब इस पर Haryana को हक मिलना चाहिए। अंबाला में राजनीतिक पारा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। 15 दिसंबर को अंबाला कांग्रेस की टीम ने सरकार को घेरने की प्लानिंग की है। कांग्रेस अंबाला कैंट में नगर निगम दफ्तर के बाहर सरकार के खिलाफ हल्ला बोल कार्यक्रम करने जा रही है। इस प्रदर्शन में शामिल होने के लिए कांग्रेसियों ने बाजारों में पर्चे बांटकर लोगों से आह्वान किया है। पूर्व मंत्री निर्मल सिंह ने खट्टर सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि आज प्रदेश में कानून और व्यवस्था का बुरा हाल है। रोजाना तकरीबन एक रेप की घटना हो रही है, जिससे समाज में अराजकता बढ़ती जा रही है। सरकार हर मोर्चे पर विफल साबित हो रही है। केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र सिंह 16 दिसंबर को सफीदों के सहारनपुर में जनसभा को संबोधित करेंगे और इस जनसभा का आयोजन बीजेपी नेता और जिला पार्षद के पति नरेंद्र घड़घस का करा रहे हैं और कार्यक्रम की सफलता के लिए गांव-गांव जाकर कार्यकर्ताओं को आमंत्रित किया जा रहा है।
झज्जर में एनएचएम कर्मचारियों ने अनिल विज के पुतले की शव यात्रा निकाली। कर्मचारी अस्पताल परिसर में होते हुए श्रीराम पार्क के पास इकट्ठा हुए, जहाँ उन्होंने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। फतेहाबाद में भी एनएचएम कर्मचारियों की हड़ताल देखने को मिली। हड़ताल को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की ओर से स्टाफ को रखने का काम शुरू किया गया। सीएमओ की ओर से पूरे ज़िले में एंबुलेंस चालकों को रखा गया ताकि मरीजों को इमरजेंसी के समय उचित स्वास्थ्य सहायता दी जा सके। फतेहाबाद के अस्पतालों में नर्सिंग स्टूडेंट की मदद से मरीजों को स्वास्थ्य सुविधाएँ दी जा रही हैं, जिससे सरकारी अस्पताल में हड़ताल का कोई खास असर देखने को नहीं मिल रहा। एनएचएम कर्मचारियों का अनिश्चितकालीन हड़ताल मंगलवार को भी जारी रही। आठवें दिन धरने पर बैठे स्वास्थ्य कर्मचारियों को कांग्रेस पार्टी की ओर से समर्थन देने पहुँचे पूर्व परिवहन मंत्री आफ्ताब अहमद ने प्रदेश सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जब से प्रदेश में बीजेपी की सरकार आई है, तभी से अधिकतर विभागों के कर्मचारी धरना और प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदेश इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए ने एक बड़ा ऐलान किया है। आईएमए ने कहा है कि 15 दिसंबर को प्रदेश के सभी छोटे बड़े निजी अस्पताल बंद रहेंगे। दरअसल स्वास्थ्य विभाग ने सेंट्रल क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट लागू करने का फैसला लिया है, जिसका आईएमए विरोध कर रहा है। थर्ड पे स्केल लागू करने की मांग को लेकर बीएसएनएल कर्मचारी भी दो दिन की हड़ताल पर चले गए हैं। बहादुरगढ़ में बीएसएनएल के कर्मचारियों ने काम बंद कर गेट के पास ही धरना दिया। कर्मचारियों ने केंद्र सरकार के खिलाफ रोष ज़ाहिर करते हुए नारेबाजी की। कर्मचारियों का कहना है कि उनका थर्ड पे स्केल 1 जनवरी 2017 से लागू होना था, जो अब तक लागू नहीं किया गया। बीएसएनएल कर्मचारियों ने केंद्र सरकार पर बीएसएनएल के टुकड़े करने का आरोप भी लगाया। उनका कहना है कि केंद्र सरकार बीएसएनएल के टुकड़े करना चाहती है, इसलिए टावर के लिए अलग से विभाग बनाने पर विचार किया जा रहा है, जिसका वो लोग विरोध करते हैं। इसके साथ ही कर्मचारियों ने चेतावनी दी कि अगर अगले दो दिनों में मांगे नहीं मानने पर आंदोलन की चेतावनी दी गई है। डब्ल्यूडब्ल्यूई रेसलर कविता देवी रोहतक पहुँची, जहाँ उन्होंने कहा कि रेसलिंग में लड़कियों के लिए बेहतर भविष्य है। कविता ने कहा कि उन्हें डब्ल्यूडब्ल्यूई ने नई पहचान दी है। भविष्य की योजनाओं का ज़िक्र करते हुए कविता ने कहा है कि डब्ल्यूडब्ल्यूई के साथ उनका करार है, जिसके तहत जनवरी से उनकी यूएसए में तीन साल की ट्रेनिंग शुरू होगी। कलायत में अलग अलग समाजसेवी संगठनों ने शिक्षण कार्य के साथ साथ संस्कारों की पाठशाला आयोजित करने का अभियान शुरू किया है। इसलिए कलायत के ब्लूजम वेलफेयर सोसाइटी का गठन किया गया। इस दौरान विद्यार्थी, अभिभावक, सामाजिक कार्यकर्ताओं ने और साथ ही अलग अलग संगठनों के पदाधिकारी भी इस कार्यक्रम में मौजूद रहे।
एक और जहाँ भारत सरकार स्वच्छ भारत अभियान के तहत करोड़ों रुपए खर्च कर स्वच्छता के बारे में जोर शोर से प्रचार प्रसार कर रही है, तो वहीं बवानीखेड़ा में सफाई व्यवस्था को लेकर लोगों की परेशानियां बढ़ रही हैं। गंदगी से बीमारियां फैलने का डर सताने लगा है। शहर के लोगों ने आरोप लगाया है कि जनता सुविधाओं की ओर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, आंख मूंद कर प्रशासन बैठा हुआ है। रेवाड़ी के आनंद नगर कॉलोनी के लिए मोबाइल टावर जानलेवा बन चुका है। टावर से निकलने वाली रेडिएशन लोगों की सेहत पर असर डाल रही है। कॉलोनी के आधा दर्जन से ज्यादा लोग तरह तरह की बीमारियों के शिकार हो चुके हैं। इसे लेकर कॉलोनी के लोग जिला सचिवालय पहुंचे और एडीसी को ज्ञापन सौंपा। लोगों ने एडीसी से मांग की है कि कॉलोनी के बीचों बीच लगे इस टावर को हटाया जाए। इसके साथ ही लोगों ने चेतावनी दी है कि अगर समय रहते प्रशासन ने इसे नहीं हटाया तो इसके खिलाफ सड़कों पर उतरने के लिए मजबूर होंगे। प्रदेश में हुई बारिश से न केवल ठंड बढ़ गई है, बल्कि इस बारिश के साथ ही नूंह के सैकड़ों गांव के किसान खुशी से झूम उठे। किसानों का मानना है कि ये बारिश फसलों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। कृषि विभाग नूंह की माने तो जिले के नूंह खंड में 10 एमएम, फिरोजपुर झिरका में 10 एमएम, नगीना में 10 एमएम, पुन्हाना खंड में सबसे कम 1 एमएम बरसात रिकॉर्ड की गई है, जबकि जिले के सभी खंडों में कुल 36 एमएम बरसात दर्ज की गई है। गुरुग्राम साइबर सिटी में हर वक्त तीसरी नजर का पहरा रहता है। दरअसल पुलिस कमिश्नर ऑफिस को अत्याधुनिक सर्विलांस सिस्टम से लैस किया गया है ताकि लगातार बढ़ते महिला अपराध, चेन स्नेचिंग और वाहन चोरी जैसे आपराधिक गतिविधियों पर कैमरे की मदद से नजर रखी जा सके। खबरें और भी हैं, दिखाएंगे आपको, लेकिन यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। रुक कर लेते हैं खबरों का। भिवानी पुलिस ने गोली चलाने के आरोप में एक युवक को गिरफ्तार किया है। दरअसल 4 दिसंबर को मेडिकल हॉल मालिक प्रवीण को फोन के जरिए 20 लाख रुपए की फिरौती मांगी गई थी, जिसके बाद फिरौती न देने पर दो बाइक सवार युवकों ने दुकान के बाहर फायरिंग की, जिसमें दुकानदार तो बच गया, लेकिन गोली वहां दवाई लेने आए एक युवक को लग गई। आरोपी का नाम विक्रम है, जो टीनू गैंग का सदस्य बताया जा रहा है। गोला रोड पर ड्रेन के किनारे झाड़ियों में एक युवक की सिर कटी लाश मिलने से सनसनी फैल गई। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना तुरंत पुलिस को दी, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। मृतक की आयु लगभग 25 साल बताई जा रही है। फिलहाल फॉरेंसिक टीम की मदद से पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है।
दादरी शहर के वार्ड 18 में छुट्टी पर घर आए फौजी ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। फौजी की पोस्टिंग पंजाब के फिरोजपुर में थी और वो एक महीने की छुट्टी पर घर आया हुआ था। बताया जाता है कि फौजी ने पारिवारिक कलह के चलते आत्महत्या की है। वहीं पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बीसीसीआई के 2019 से 2023 तक के भविष्य का दौरा कार्यक्रम यानी कि एफटीपी पर सवाल उठाए हैं, क्योंकि इसमें भारत पाक के बीच द्विपक्षीय श्रृंखला को जगह नहीं दी गई है। बीसीसीआई ने अपने पहले वाला रवैया ही अपनाया है। जब तक भारत सरकार से मंजूरी नहीं मिल जाती तब तक पाकिस्तान के खिलाफ स्वदेश या विदेश में द्विपक्षीय श्रृंखला संभव नहीं है। डब्ल्यूडब्ल्यूई के विश्व हैवीवेट चैंपियन और भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले दलीप सिंह राणा उर्फ द ग्रेट खली ने सोमवार को मुख्यमंत्री निवास में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से सौजन्य भेंट की। इस मौके पर खली की इच्छा पर चौहान ने राज्य में कुश्ती को बढ़ावा देने का आश्वासन दिया। दो बार के ओलंपिक पदक विजेता पहलवान सुशील कुमार अगले महीने होने वाले पेशेवर कुश्ती लीग में भाग लेंगे। आयोजकों ने यह जानकारी दी। आयोजकों के अनुसार रियो ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक और इस साल शानदार प्रदर्शन करने वाले बजरंग पुनिया ने भी लीग में खेलने की पुष्टि कर दी है। पाँच बार के विश्व चैंपियन विश्वनाथन आनंद का लंदन शतरंज क्लासिक में खराब प्रदर्शन आखिरी दौर में भी जारी रहा। उन्होंने अमेरिका के वेस्ली सो से हारकर अपने निराशाजनक अभियान का अंत किया। आनंद ने दुनिया के चोटी के 10 खिलाड़ियों के राउंड रॉबिन आधार पर बीच खेले गए इस टूर्नामेंट में 9 बाजियों में केवल 3 अंक हासिल किए। क्रिकेटर विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की शादी हो चुकी है। दोनों ने खुद ट्विटर पर शादी की तस्वीरें साझा कर ऐलान किया। दोनों ने अपने अपने ट्विटर अकाउंट पर शादी की अलग अलग तस्वीरें शेयर की। जानकारी के मुताबिक 21 दिसंबर को दिल्ली में रिसेप्शन का आयोजन किया जाएगा, जबकि 26 दिसंबर को मुंबई में विराट अनुष्का की तरफ से शादी की रिसेप्शन पार्टी होगी। विराट अनुष्का ने शादी में अपने परिवार और बेहद चुनिंदा मेहमानों को आमंत्रित किया था। ये शादी इटली के टस्कनी के लग्जरी रिजॉर्ट में हुई और ये जगह आमतौर पर दिसंबर में बंद रहता है, लेकिन विराट अनुष्का की शादी के लिए स्पेशली खुलवाया गया। तेलुगु फिल्मों के अभिनेता विजय साई हैदराबाद के यूसुफगुड़ा इलाके में स्थित अपने अपार्टमेंट में मृत पाए गए। पुलिस ने सोमवार को इस बात की जानकारी दी। पुलिस इंस्पेक्टर के पूर्णा चंदेर ने बताया है कि 35 वर्षीय अभिनेता ने कथित तौर पर अपने आवास पर सीलिंग फैन से फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। महिलाओं को होने वाले मासिक धर्म यानी पीरियड्स को लेकर सोनम कपूर ने खोलकर अपनी बात सामने रखी है। सोनम कपूर ने मीडिया को बताया कि पीरियड्स के दौरान मेरी दादी मुझे मंदिर जाने से मना करती थी। आपको बता दें कि इन दिनों सोनम अपनी आने वाली फिल्म पैडमैन की शूटिंग कर रही हैं और इस फिल्म में वो अक्षय कुमार के साथ नजर आएंगी।
सुपरस्टार रजनीकांत सिनेमा की दुनिया का जगत आ, माना जाता है और पूरा एक सितारा बहुत बड़ा नजर आता है, बल्कि उन्हें पूजा भी जाता है। सुपरस्टार रजनीकांत आज सड़सठ साल के हो गए हैं। रजनीकांत का जन्म बेंगलुरु में 12 दिसंबर 1950 को हुआ। मां जीजाबाई और पिता रामोजी राव गायकवाड़ बचपन में उन्हें शिवाजी राव गायकवाड़ कहकर पुकारा करते थे। फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Haryana News. नमस्कार।